इस दसक का आज ये पहला सत्र प्रारंब हो रहा है भारत के उज्वल भविश्य के लिए ये दसक बहुत ही महत्पपून है और इसलिए प्रारंब से ही आज हदी के दिवानों ने जो सपने देखे थे उन सपनों को उन संकल्पों को तेज गती से सिद्ध करने का इस्वर्णिम आउसर अब देश के पास आया है इस दसक का भरपूर उप्योग हो और इसलिए इस सत्र में इस पूरे दशक को ध्यान में रखते हुए चर्चाएं हो सभी प्रकार के विचारों की प्रस्तूती हो और उत्तम मंथन से उत्तम अमरत प्राप्त हो ये देश की अपेक्षाएं हैं मुझे विश्वास हैं कि जिस आशाव और अपेक्षा के साथ देश के कोटी-कोटी जनोंने हम सब को संसद में भेजा हैं हम संसद के इस पवित्र स्थान का भरपूर उप्योग करते हुए लोकतंत्र की सभी मर्यादाओं का पालन करते हुए जन आकांग्षाओं की पूर्ति के लिए अपने योगदान में फिशे नहीं रहेंगे ये मुझे पुरा विश्वास है सभी संसद इस सत्र को और अधिक उत्तम बनाएंगे ये मेरा पुरा विश्वास है ये बजेट का भी सत्र है वैसे शायद भारत के इतिहास में पहली बार हुआ कि 2020 में एक नहीं हमें वित्तमंत्री जी को अलग-अलग पैकेज के रुप में एक प्रकार से चार-पांच मीनी बजेट देने पड़े याने 2020 एक प्रकार से लगातार मीनी बजेट का सिलसला चलता रहा और इसलिए यह बजेट भी उन चार-पांच बजेट की स्रंखला में ही देखा जाएगा यह मुझे पुरा विस्वास है मैं फिर एक बार आज आदर्णी राश्पती जी के मार्दर्शन में दो दो सदन के सभी सांसद मिल करके उनके संदेश को आगे बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध है प्रयास्रप है बहुत बहुत धन्यवाद